आखिर क्या चल रहा है ये one piece के अंदर। One piece के जो रिसेंट चैप्टर्स आए थे उनमें तो हमने कुमा के बैक स्टोरी देख ली, जो कि one piece की हिस्ट्री में आज तक की सबसे ज़्यादा सैड बैक स्टोरी है। और ऐसा लगा था कि कुमा और गिमी के गॉड वैली से बाहर आने के बाद में उनके लिए चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो गई होंगी, क्योंकि यार वो स्टार्टिंग से ही काफ़ी ज़्यादा यंग एज के अंदर स्लेव बन चुके थे। कुमा तो बुकनियर रेस से बिलोंग करता था, इसलिए उसके पूरी की पूरी फैमिली को स्लेव बना दिया गया था। और जब तक वो थोड़ा बड़ा हुआ तो उसकी फैमिली के अंदर कोई भी नहीं बचा था सिवाय उसके। फिर बाद में युवांको और गिमी उसके फ्रेंड्स बने। उन लोगों ने प्लान करके जैसे जैसे करके गॉड वैली से एस्केप मारा। गॉड वैली से एस्केप मारने के बाद में उन लोग के पीछे भाई सोवर्ड किंगडम का किंग लग गया। वहाँ से तो ड्रैगन ने उन लोग को बचा लिया। फिर बाद में उन लोगों ने रेवोल्यूशनरी आर्मी भी ज्वाइन करी थी और सिर्फ चौदह साल की एज के अंदर वो रेवोल्यूशनरी आर्मी के कमांडर्स भी बन चुके थे। लेकिन कुमा की हैप्पीनेस तो भाई ओडा सेंसे को देखी नहीं जाती, क्योंकि लास्ट चैप्टर के एंडिंग में गिमी किडनैप हो जाती है। और इस वाले चैप्टर के अंदर हमको जो जो चीज़ें पता चली है जिसको पढ़ने के बाद में मेरा तो दिमाग ही हिल गया। ऐसा लग रहा है कि भाई one piece की मांगा धीरे धीरे शोनन छोड़ के सीधा सीनन के साइड में भाग रही हो। गिमी के किडनैप होने के बाद में हमको पता चला कि भाई दो साल तक उसको बचाने कोई गया ही नहीं, किसी को पता ही नहीं था कि गिमी किस हालत में है और कहाँ पर है। दो साल के बाद में सबको पता चला है कि भाई गिमी का किडनैप हो चुका है और वो सीधा मरिजवा के ऊपर पहुंच चुकी है, जहाँ पर उसको फोर्सफुली किसी सिनिस्टर ड्रैगन की वाइफ बन के रहना पड़ रहा है। अभी तक हमको उस वाले सिनिस्टर ड्रैगन का नाम तो पता नहीं चला है, लेकिन भाई गिमी उसकी पता नहीं फोर्थ या फिफ्थ वाइफ थी। और जब सिनिस्टर ड्रैगन को पता चला कि गिमी को कोई तो भी एक डिसीज हो चुका है जिसको क्योर करना पॉसिबल नहीं है, इसीलिए वो गिमी को दो साल बाद रिलीज कर देता है। लेकिन जो कुछ चीज़ें उन सिनिस्टर ड्रैगन ने गिमी के साथ में करी थी उसके बाद में वो लास्ट बार कुमा को कॉल करती है, जहाँ पर वो अपनी लास्ट ब्रेथ ले रही होती है और उसके हाथ में एक छोटी सी बच्ची होती है जो कि होती है अपनी बोनी। और जैसे ही कुमा गिमी के पास में टेलीपोर्ट करता है वहाँ पर वो देखता है कि भाई गिमी के हाथ में तो एक छोटी सी बच्ची है जो कि अपनी बोनी थी, जहाँ पर गिमी अपनी लास्ट ब्रेथ ले रही थी और कुमा को बोल रही थी कि भाई बोनी का ख्याल रखना। भाई पता नहीं ओडा सेंसे इस वाले चैप्टर को ड्रॉ करते टाइम पर क्या सोच रहे थे। ये वाला चैप्टर तो आज तक का सबसे ज़्यादा डार्क चैप्टर बन गया, क्योंकि आज तक हम सोच रहे थे कि जो कुमा जो है वही बोनी का असली फादर है, लेकिन इस वाले चैप्टर के अंदर आज हमको पता चला कि जो बोनी जो है वो असलियत में किसी सिनिस्टर ड्रैगन की लड़की है और जो बीमारी गिमी को हुई थी वही सेम बीमारी वहाँ पर बोनी को भी हो चुकी थी। उसके बाद में पता नहीं भाई कुमा ने उसको कैसे रेस्क्यू करा, क्योंकि उस वाले इलनेस का अभी तक one piece के वर्ल्ड के अंदर कोई भी क्यूर नहीं बना है। शायद से वही सेम बीमारी है जो कि गोल्डी roger को हुई थी। ऐसा भी हो सकता है कि बोनी की बीमारी को दूर करने के लिए कुमा ने उसको डेविल फूड खिला दिया होगा। मुझे तो यहाँ पर एक बात समझ में नहीं आ रही कि भाई गिमी दो साल तक गायब थी तो भाई रेवोल्यूशनरी आर्मी कर क्या रही थी, क्योंकि गिमी तो भाई उनके रेवोल्यूशनरी आर्मी के कमांडर में से एक थी। फिर भी ड्रैगन कुमा सारे के सारे रेवोल्यूशनरी आर्मी वाले लोग उसको टाइम पर बचा नहीं पाए।
आखिर में इस वाले चैप्टर के अंदर क्या हुआ ये सारी चीज़ें हमको प्रॉपर चैप्टर आने के बाद में ही पता चलेगी। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ओडा सेंसे को अभी एक ब्रेक की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि वीकली वीकली चैप्टर लाने के चक्कर में भाई ओडा सेंसे कुछ ज़्यादा ही डार्क फेस के अंदर जा चुके हैं। सबसे पहले हमने कुमा की बैक स्टोरी देखी जो कि काफ़ी ज़्यादा बुरी थी, क्योंकि वो बंदा तो भाई जब से पैदा हुआ है तब से स्लेव बन के ही घूम रहा है। कुमा के साथ में जितनी सारी बुरी चीज़ें हो सकती थी वो सारी की सारी उसके साथ हो चुकी है। और अभी लेटेस्ट वाला चैप्टर पता नहीं आगे चल के भाई क्या क्या चीज़ें होने वाली है one piece के अंदर, ये तो कुछ ज़्यादा ही डार्क हो रहा है। तो चलो गाइज, होपफुली आपको आज का वीडियो पसंद आ गया होगा। तो जाते जाते लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करते हुए जाना। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।